पाठ चार, दिन दोपहर में शाम। पहाड़ी क्षेत्रों की सैर करना हम सबको अच्छा लगता है। लेखक का मन भी ऐसे ही पहाड़ी क्षेत्र में घूमने के लिए मचल उठा। वह अरुणाचल प्रदेश की यात्रा पर निकल पड़े। इस पाठ में उनकी इसी यात्रा के एक पड़ाव बोमडीला का वर्णन है। लेखक का कहना है कि बोमडीला रंग बिरंगा सजा संवरा, पर्वत से लेकर आकाश तक फैला हुआ, जैसा चित्रों में दिखता है वैसा ही है। यह अरुणाचल का प्रशासनिक मुख्यालय और एक प्रमुख व्यापारिक केंद्र भी है। आइए इस पाठ को सुनते हुए बोमडीला की सैर करते हैं।
अरुणाचल के इस दुर्गम पहाड़ी हिस्से में, जो बोमडिला दिरांग तवांग की ओर जाता है, भारी ठंड पड़ती है। सुबह साढ़े पाँच बजे तेजपुर से चले थे, तब बारिश हो रही थी। वह थमी नहीं है। सामने आकाश को सीधे सिर पर उठाए गर्वोन्मत्त पहाड़ रास्ता रोके खड़ा है। रास्ता चुपचाप बगल काटकर आगे निकल गया और बात बन गई। मैंने नीचे झाँक कर देखा, अतल गहराई में नीला धुआँ भरा हुआ है और पाताल से छल छल जलधारा फूट रही है। जलधारा नदी बन गई और होड़ बांधकर साथ दौड़ने लगी। पहाड़ी नदी की लहरों से झाग उठ रहा है। झाग का रंग बिल्कुल दूध सा सफ़ेद है। पहाड़ लगातार ऊँचे और ऊँचे उठते जा रहे हैं। पहले दोनों किनारों पर ऊँचे ऊँचे वृक्ष थे, जिनकी पत्तियों पर पड़ रही चमचम चमकती धूप नदी पर बूंद बूंद टपकती तो नदी की धारा चांदी चांदी हो जाती। फिर ऊँचे पेड़ पहाड़ों के सामने बौने पड़ने लगे। अब पेड़ नीचे हैं, पहाड़ ऊपर हैं। फिर पहाड़ ने सिर उठाया और बादलों से भी ऊपर हो गया। विंड स्क्रीन के शीशे पर अभी की धुनी हुई कपास फैल गई। फिर वहाँ धुआँ होने लगा और दिन दोपहर सड़क अंधेरे में कहीं गुम गई। ड्राइवर ने वाइपर चला दिया और सामने वाली पीली बत्ती जला दी। पीली बत्ती की रोशनी धुएँ और धुंध को भेदती हुई रास्ता बनाने लगी। दोपहर में संध्या का छद्म सहसा टूटा और कोई एक मोड़ पार करते ही सामने चमकती हुई धूप दिखी। वहाँ एक तख्ती पर लिखा हुआ था, फॉग एरिया एंड्स। इस रास्ते पर धुंध के ऐसे कई क्षेत्र मिलते हैं जो दिन दोपहर कितनी ही बार संध्या के छद्म रचते हैं और हमें हर बार किसी माया लोक में प्रविष्ट कराते हैं। क्या महाभारत में जयद्रथ वध के लिए श्री कृष्ण ने अपनी माया से ऐसी ही किसी छद्म संध्या की रचना की होगी जिसके बाद सूर्य फिर चमका था? बोमडिला भरपूर धूप में चमकता हुआ मिला। वैसा ही रंग बिरंगा, सजा संवरा और पर्वत से लेकर आकाश तक फैला हुआ, जैसा चित्रों में दिखता है।
बोमडिला प्रशासनिक मुख्यालय है और प्रमुख व्यापारिक केंद्र भी है। चित्रों की तरह दिखने वाले इस रंग बिरंगे पहाड़ी नगर में हलचल और रौनक है। सड़कों और दुकानों में लोगों की भीड़ है। ऐसा लगता है कि यहाँ के सभी लोग अपने अपने घरों से निकलकर बाहर आ गए हैं और धूप का उत्सव मना रहे हैं। मन किया कि मैं भी रुक जाऊँ और उनके साथ घुल मिलकर धूप का उत्सव मनाऊं। अरुणाचल में मेरे लिए यह धूप का पहला दिन था, जो इतना जीवंत और रौनक से भरपूर है और अरुणाचल से जुड़ी मेरी कल्पना को इतना विश्वास दिलाने वाला है। फिर भी मुझे यहाँ रुके बिना आगे बढ़ जाना है, क्योंकि वहाँ तवांग में बर्फ़ पड़नी शुरू हो चुकी है। बर्फ़ पड़नी थम जाए या बर्फ़ के कारण रास्ता बंद हो जाए, उसके पहले मुझे हर हाल में तवांग पहुँचना है। इसीलिए तो मैंने दिरांग भी छोड़ा। दिरांग घाटी यहाँ से लगभग 45 किलोमीटर पहले है। देश का सबसे बड़ा ड्रैगन वहाँ है। आगे सड़क बंद थी और वहाँ अफरा तफरी का माहौल था। बोमडीला से आगे अभी 15-20 किलोमीटर ही चले होंगे कि इधर से आगे बढ़ी गाड़ियाँ पीछे की तरफ़ वापस लौटती मिली और उनके साथ यह खबर कि आगे सड़क जाम है। यहाँ दो ढाबे हैं, यहाँ भोजन भी है और चाय भी। खूब गहरी धुंध उतरती चली आ रही है और जो दिखाई पड़ रहा था वह धुएँ में गुमता जा रहा है। इसके साथ तीखी ठंडी हवा भी शुरू हो गई और बदन को कंपाने लगी। अभी तक मैं एक स्वेटर के सहारे बैठा हुआ था। अब मैंने ऊपर से विंड शीटर डाली और सिर को भी टोपी से ढका। इससे कुछ बचाव हुआ। फिर मैंने अपना कैमरा उठाया और ठीक अपने सिर पर खड़ी हुई पहाड़ी की तरफ़ निकल आया। इस पहाड़ी पर मकान दिख रहे हैं, जिनमें लोग रहते हैं। वहाँ रहने वालों ने अपने घरों के बाहर और पहाड़ी ढलानों पर रंग बिरंगे फूलों के पौधे लगा रखे हैं। इस समय फूल भरपूर खिले हुए हैं और गहरी धुंध के बावजूद उनके रंग चमक रहे हैं। ऊपर पहाड़ पर और पहाड़ी ढलानों पर खिले हुए रंग बिरंगे फूलों को देखना अच्छा लगता है। ऊपर से बहुत बड़ी चट्टान धसक कर नीचे सड़क पर गिरी है। चट्टान क्या, ये छोटा मोटा पहाड़ ही है। वही रास्ता रोके हुए है। सेना का एक टैंक अपनी पूरी ताकत लगाकर उसे नीचे खाई में धकेलने के लिए जूझ रहा है। किसी विशाल काय हाथी की तरह जाकर चट्टान के साथ सीधे मस्तक भिड़ाता है, फिर वापस लौटकर पैर जमाता है और नए सिरे से धक्का देता है। लेकिन चट्टान टस से मस नहीं हो रही है। तब टैंक ऑपरेटर ने अपने सिर पर लाल छींट वाला एक कपड़ा बांधा और बाहु युद्ध के लिए टैंक के हाथों को खोल दिया। टैंक के हाथ चट्टान को चूर चूर करके नीचे खाई में लुढ़काने लगे। भारी पत्थरों के लुढ़कने की आवाज़ थोड़ी दूर तक तो सुनाई पड़ती है। फिर अतल गहराई से उठकर ऊपर की तरफ़ आते हुए धुएँ और धुंध में उनका दिखना भी बंद हो जाता है।
मैंने खाई की गहराई का अनुमान लगाना चाहा, लेकिन उसे नापने के लिए कोई स्केल निर्धारित नहीं कर सका। हम लगभग दस हज़ार फुट की ऊंचाई पर हैं और अभी हमें और भी ऊपर जाना है। नीचे बात चल रही थी कि ऊपर तवांग की ऊंचाइयों पर ऑक्सीजन कम हो जाती है और वहाँ सांस लेने में दिक्कत होने लगती है। देखें, अब तो उधर ही जा रहे हैं। तवांग से ऊपर 12,400 फुट पर किसी सैन्य चौकी से शायद 18 किलोमीटर दूरी पर भारत तिब्बत सरहद है। वहाँ पहुँचने के लिए सेना के ब्रिगेड मुख्यालय से विशेष परमिट लेना पड़ता है। उड़ती उड़ती सी खबर है कि इस समय वहाँ चीनी फौजें 12 किलोमीटर भीतर तक चली आई हैं। इसमें कितना सच और कितना मनगढ़ंत है, क्या पता। अभी सात बजे हैं और अभी से रात इतनी गहरा गई है। गहरी रात में चांदनी खूब चटक दिखती है, लेकिन सन्नाटा रात से भी गहरा है। यहाँ हवा इतनी ठंडी है जैसे वहाँ से छूकर आ रही है, जहाँ बर्फ़ पड़ी हुई है। अरुणाचल पहुँचने के बाद यहाँ पहली बार कंपकपा देने वाली सर्दी मिली और अंदाज़ा हो गया कि तवांग कितना ठंडा होगा। यहाँ अभी बिजली नहीं पहुँची है, इसलिए अंधेरा अंधेरा सा लगता है। ढिबरियों और मोमबत्ती की रोशनी में भोजन करना और अपनी छाया को देखना किसी प्रार्थना सभा में एकत्र होने या भोजन से पहले कोई धार्मिक अनुष्ठान संपन्न करने का आभास देता है। रास्ते के ये ढाबे भीतर से खूब साफ़ सुथरे होते हैं। भोजन भी सादा साफ़ सुथरा। भोजन के साथ पीने के लिए गर्म पानी और भोजन के बाद हाथ धोने के लिए भी गर्म पानी। सैन्य चौकी में हमारे इनर लाइन परमिटों की जाँच हुई। यहाँ से जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं, ऑक्सीजन कम होती जाती है और सांस लेने में दिक्कत होने लगती है। बर्फ़ पड़ने के मौसम में यहाँ रहने वालों के लिए पानी की भी दिक्कत होने लगती है। तब लोग बर्फ़ के टुकड़ों से प्यास बुझाते हैं और उनका नहाना धोना तो हफ़्ते में किसी एक दिन ही हो पाता है। टैक्सी वाले ने बताया कि झीलों में जमने वाली बर्फ़ का तल इतना मज़बूत होता है कि सेना के ट्रक भी उस पर से होकर गुजर सकते हैं। बर्फ़ की पहली झलक पाने के लिए मैंने अपना सारा ध्यान सामने दिख रहे पहाड़ों पर केंद्रित कर रखा था, जिनके शिखर तो धूप में चमक रहे थे और ढलानों पर छाया पड़ रही थी। छाया वाली ढलानों पर जगह जगह बर्फ़ छितराई हुई थी। इससे पहले मैंने हिमालय के किसी हिमाच्छादित शिखर को कौसानी या रानीखेत से देखा था। इतनी दूर से वह देखना किसी पोस्टर को देखने की तरह था। इस बार सीधे सामने, दाहिने हाथ में दो शिखरों के बीच वाले पर्वत शिखर पर एकदम धवल सफ़ेद बर्फ़ धूप में चमकी।
और वहीं की वहीं आकाश में टंगी दिखती रही। मैंने देखा, सबने देखा, सबने एक साथ देखा, शांत मन से देखा। बगल वाले दोनों शिखरों पर खूब सारे बादल उतरे हुए हैं। बादल डोल रहे हैं, बर्फ़ जमी हुई है, पूरे शिखर को अच्छे से ढके हुए हैं। मैंने टैक्सी वाले से सलाह ली, क्या हम थोड़ी देर यहाँ रुककर उसे देखें? देखेंगे, थोड़ा और आगे चलते हैं, वहाँ से और अच्छा दिखता है। आप लोग वहाँ फोटोग्राफी भी कर सकेंगे। टैक्सी वाले ने हमें ले जाकर एकदम बर्फ़ के बीचों बीच खड़ा कर दिया। अब वह हिमाच्छादित पर्वत शिखर एकदम हमारे सामने है। सड़क यहाँ संकरी पड़ती हुई सी दिख रही है। दोनों तरफ़ की पहाड़ियाँ आकर सड़क के साथ सट गई हैं। सटी हुई पहाड़ियों पर यहाँ वहाँ टुकड़ों और लकीरों में भुरभुरी बर्फ़ फैली हुई है। भुरभुरी बर्फ़ इतनी ताज़ा दिख रही है जैसे पिछली रात के आखिरी पहर में ही पड़ी हो। यह भुरभुरी बर्फ़ धीरे धीरे जमेगी और कड़ी होती जाएगी। तब सड़क से सटी हुई ये पहाड़ियाँ भी दूर से वैसी ही दिखेंगी जैसे यहाँ से वह हिमाच्छादित शिखर दिख रहा है। तब यहाँ तक टैक्सियाँ नहीं पहुँच पाएँगी। यहाँ पहुंचकर जो देखने के लिए मेरी आँखें तरस रही थीं, वह याक अचानक हमारे सामने था। एक अकेला। वहाँ जहाँ हरियाली गहरा गई है, वह अकेला खड़ा हुआ है। उसके बाल भूरे सफ़ेद हैं और उसके मालिक ने उसके गले में लाल रंग का रेशमी फीता बाँध दिया है, जिसके साथ कांसे या पीतल की घंटी लटकी हुई है। उसके कानों की लौ हल्की गुलाबी है। उसके कान लंबे और नीचे की तरफ़ लटके हुए हैं। ऐसे में वह इतना चित्रमय दिख रहा है कि उस पर अपना कैमरा ताने बिना कोई नहीं रह सकता। लेकिन कैमरे को उसने शायद बंदूक समझा और भागकर छिपने लगा। ऐसे में उसके गले की घंटी बजने लगी। घंटी की आवाज़ सूनी घाटी में संगीत की तरह गूंजी। यह संगीत मैंने तीन या चार दशक पहले बनी सत्यजीत रे की फ़िल्म कांचनजंगा में सुना था। कांचनजंगा में यह आवाज़ अकेली नहीं थी, बल्कि याकों का रेवड़ का रेवड़ घाटी से ऊपर आ रहा था और उन सब के गले में घंटियाँ थीं। इतने दिनों से कानों में बज रही उन घंटियों के स्वर को आज मैंने यहाँ देखा। इस घटना को अपनी डायरी में नोट कर सकता तो कितना अच्छा होता। लेकिन मैं तो डायरी ही नहीं लिखता। लेखक सतीश जायसवाल।
दिए गए शब्द युग्मों से रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। दिए गए शब्द समूह से विलोम शब्दों के जोड़े बनाइए।